आज हमारे कारिक्रम राजती पर चर्चा में आज हमारे खास फहमान है एलोकेट राजिला कोड़ जी जो बारत की जो पक्षेशित करी काम कार पक्ष जो इंग्लिश में प्रिजेंस पर्टी ऑफ इंडिया ठेला जाता है उसके महारे शक्रेटरी है इस का समवाद में हम उसे पुछे के जो आज हमारे इंदेश में वरत्रमान सर्मय में जो किसान का इशु बड़े बैमाने में उसके वारे में समवाद हो का क्यूं ने पॉर्टिक् कि वुज उसके सब्बग्रमान तो इसको भालत की सियासिे के बारवे बात करते सब्सक्राइब किbernate प्रिषा स्यू समोगे से इसको दलदल कीचन dollars कंसरी कर brush सब्सक्राइब कर दू रहे साफ़ालय जील कर्या ठाथा किसमें दलदल कीचनए जो आजम्ड है इसमें करता हू कि हमारी हमारा जो सर्विदान है वो सर्विदान खेता है कि हिंदुस्तान का काड़ोबार चलेगा वो तीन खंगों के उपर एक है लेगिस्लेचर जहां पर कानुन बनेगा और दूसरा है कि हमारा एडिस्टेशन जहां पर बढ़े हुए कानुन के उपर अमल होगा और तीसरा है जो जो अमल नहीं करेंगे उसको दर्बीद करेंगा तो पहली बात तो जहां पर कानुन बदता है वो काम करना उस हूस को जाना यहांने राज देते जाना है तो वह लुदिकी को दल्दल मुलने वाड़ी व्योंप मैं दल्दल से जनता को बहुर निकावेशताशक है जो चाहते हैंमें पिल्दल से आफने गार ओनेस आटर और अंसी से इक मतरतंयोंhellul कि अच्छ रोगों चाहिए कि लोगों दै जो है बिदि मंडल के अंदर कि जाना चाहिए वहां पर झाल्सादा बन how do सक्था यह में सबसे अहीं सबसे ऑइनरिकस nord जब कॉलेट में था उसमक्स चुड़ा इस संगतन से जुड़ा और भाद में अभ्यास कनने के बाद में मादूम हुआ इस देश में मझदूर और प्रवकास के चटव पर मझदूर और प्रवकास के विगर इस देश का विकास रहक है मुझदूर और पिसानों के राजणिति जिवन के अंदर एक सुनहरा दीन लाने के हिए उत्रा हूं पर अब विश्वास है यहां है वारी पर की च्छोटी ज़रूर होगी लेकिन उसका विचाज जो है जुए गुणिया दी विचार है फंडमेंटल थॉट है इसके और यही विचार जो है वो भारत को जो है संबुद बना सकते हैं भारत को यह कुछ आइक पर लेक्टाइब आसे अपको लगते हैं जो सामबले जेवाद विचारदार रहा है और कम्डेट विचारदार रहा है आज दिश्को और तोग्ला कर रहा है जरूर क्योंकि देखिए के उनिस सो में में रती हात्रा अगरा निकली है लालकुष्ण आरवानी में उनके पास कोई बुस्रा मजदा नहीं और रती हात्रा निकली बुरे देश केंदर उन्हों ने धर्म के नाम के ऊपर जहर फैला है राम जन्हों का सवाल जुए उच् देश बंद्धर में दंगे होए सेक्रों में हजारों लोग मारे गए लाकों करोड़ों की जो हमारी संपत्ति है असे जो है वो जलकर और तबाह हो गए और इसके बाद में उसक्ता बढ़ा है आज आज वो सब्सक्राइब के साथ सब्सक्राइब लेकिन ब्यांगे से लेके आज 2018 मतलब लगों 25 साल से ज्यादा समय उजल गया राम मंदिर का सवाल जिस दिन था उस दिन जो पढ़िदा नहीं हुआ ओ लोग की संख्या आज के बंदाता में पीस परकिश्य से जादा है राम मंदिर क जाए वही सवाल को लेकर 30 साल पर दो सवाल उने लिया उच्छाला उसका राज़िती की और अपनी रूटी से की वह सब्ता में आए और वापस जब उनकी सब्ता जाने लेगे उनको जब मालूँ हुआ कि उनके जो सब वादे हैं वह सब धकोश लेथे लोगों की सब्सक्राइब करते हैं जनता के जीवन के अंदर कोई परिवर्तन बोला दे सकते हैं रोजगार का वो सवाल जो है हल नहीं कर सकते हैं यह सब जब लोगों को मालूम हुआ तो उसके वाद फिर से अपना हातियार जो है वहार निकादा राम नंदिर की बात को वापस से चला समय को बात कर जो है किसां कर लितर तो फिर हैं जो हमारे सब्सक्राइब कहारे को महारे में पारदा कर जातर निक जो हर साल के से आपके अच्यए अजह में सकते हैं अदूब कर फिर आप देखिए हमारी पार्टी का नाम ही शित्कली कामगार वक्ष है और हमारी पार्टी यह पहली पार्टी है जिनों नहीं किसानाई के सवाल को अग्रस्ताम कर रखकर ब्रद्यवर्थिस्ताम कर रखके राजनेती को चलाया आपको मालूम होगा कि हमारी पार्टी की तरफ स्तापना हुई उस वक्त भी हमने एक सवाल दिया वह मतलब ग्यारेंटेड प्राइस जिसको हमी भाव मिलना चाहिए इस सवाल को लेकर हमारी पार्टी ने अंदोदन चलाया और महाराश्य के अंजोदी नहीं तो देजभत्यं केदर स्ट्राइप सबसे नो aboda तो विजिए परकर ने किया कि अजरी पर्टी नारह corporate यो थे पहला कि सानुंका सधिंटा वाफ्स लेग किया और और हमारी प्रत्षा मिलना आपको वेशंवेश्षा पियों के उत्पाद है उत्पाद हो आइसना भाव देना होगा कि उनके जिंदगी के अंदर गुशाद्यास थे उनके जिंदगी में पैंकि लाने के लिए है यह उनको गैरेंटेड जो रेट है मैंजिमम सपोर्ट पाइट जो है वो देना चाहिए इनीश की देना चाहिए इसमान हमेशा की और को सरकार ने संदर्व में डॉक्टर स्वामिनाथन कमिशन को अपराइन किया कमिशन ने अपने रिपोर्ट के अंदर बहुत से सजेशन किये उसको एक सजेशन यह है कि किसान की जो लागत है उस लागत के ऊपर 50 नगा मुनाफा जोड़कर उसको देड़ गुना जो है उसको विए लिम्स पूर्ट जिनना चाहिए यह सजेशन यह सुजाओ डोक्टर स्वामिनाथन देखिया और भारती गिन्था पर्टी की सरकारने यह सुजाओ दो है अपने घुर्षता कतरमें कहा कि यह सुजाओ भारती गिन्था में एम लिया है हमारी सबकार आते ही पहला काम अगर कुछ करेंगे तो डॉक्टर सौमयातन की जो रिपोर्ट है उस रिपोर्ट काई जो सब्सक्राइशन है उसको मावर बिलाएंगे उन्होंने वावर में दुलाया है इडिकेशन के वह जो खर्च करना चाहिए वो खर्च किया है खेती के ऊपर खेती को मुनाफिय में ला कर्ज बढ़ गया बैंकों का कर्ज बढ़ा नीजी सावकारों का बढ़ा और जब उसका जिनाद उस्वार हो लिए तो वह आत्मात्य करेंगे लेगा कुछ कुछी करेंगे लिया सुशाइट है और यह संक्या सेक्ड़ मनें हजारों में देश्बन में दाखों की तालाद के लिए क्यों वरा इसन इबाद इसलिए हो रहा है कि किसान उनकों कि जीना बिश्वार हो लिए और सरकार किसानों कुछ नहीं दे लिए किसान करजे में है उसका कर्जा मात नहीं कर लिए लेकिन खेटी के कर्जे के नाम के उपर जो एंग्रो बेस प्रोसेस इंड़िए वह जो किसाने वादी हो घुख किसाने जाने वदया जैता विए वो किसान में हाइए कारण है कि हामारे डेंशा किसानलों आज वह बड़ी तक लिए में है उसका जिना दुश्वार हो गया हम बोलते हैं कि अना गुडाने वाला किसान और बॉडल पे दंगे वाला जवान एक इहर के दो पेटे होते हैं आज बॉडल पेका जवान और खेट पेका किसान इत दूनों भी पेटे जो है उस अंकट में है और फालत नागून है अब अब बात करते हैं सिर्फ बड़ी पक्षिण हमां राजमी ने या अच्छ को एच्छ को रिटियर्ट को डीवोटिवेंट को दी मोट्यूमेंट करते हैं सवाल यह है कि हमारा कॉंस्टिप्रिशन लिखने वाले लग्टर बाबा साथ अंगर्गर नहीं स्पष्ट कर लिया है कि हिंदुस्तान फुदुराजनीती है वो दो दर्व कि राजनीती दी होगी यहां पर कि अने एक भाषा बोली अने प्रदेशम लेने बाले अलग तरीके की तती में परने वाले अने धर्मों को मांके वाले वाले। वह है कि अहीर कि इसे यहां पर दो पर की सियाशनी के देनी यहां पर प्रट्या होगी अलग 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 तो इसलिए अलग अलग सवाल होंगे और अजिस तविके से बारतियोको दो दलों के अंदर बाटने की एक साजीश बड़ी बखुवी के साथ की जारी है उसको रुखना चलिए और दोनों के जनता गोडियों जो नीतिया उन नीतियों के खिलाब लेकिन एक बात को नहीं परता है कि जब मजदूर और जातीयों के नाम के उपर बादा राणने वादी फूट पाणने वावी राजनिती शुरू होती है उसवर्क एक वक्षिता हमको साथ जिना परता है और इसलिए आज ता बहरती है इंका धार्मिक पाके अधार के उपर धिमान ताके अधार के उपर एक डिदाने का जो नीति परास दरना चाहिए उसको पराना चाहिए बारतियांता पाप्टी को नाने के लिए सभी जो सेकुलर फोर्सेस उसमें कॉम्रेस अरश्ट बालबी आती है इसको साथ बेलेकर पीजिन सर्वर्कर्स पार्टी एक गड़बंदन बदाना चाहती है और इन जातिवारी नाक्तों क परास्त करना चाहिए जून और जुड़ा है कि अरिंडियान आपने रिजुशन फोर्म से इलेक्शन दढ़ाता है बन सिक्के लिए सर्थ पार्टी हो कॉंग्रेस हो आम आधी पार्टी हो M.C.P. सेट्वर्ट परक्षियर उने आपको सपोर्ट किया था सर आज तर जुबिशन कॉलिटी है जिए जिए सिशना मैंक्रिसकॉप कैसे लिखते हो और क्या-क्या परिवर्ट ते रिस्क होना चाहिए अभी 2018 के जून में मुंबई ग्राइट कॉंसरेंस ते का इलेक्शन हुआ उस एलेक्शन के अंदर सभी सेक्टिलर पार्टियों के जिए उविग्वार था लेकिन दुर्बाक की वात है कि इस एलेक्शन के अंदर शीव सेना के प्त्याशि जो है विजए होगे और ऑर माई उस वेशन में हागे लेकिन सवाल यह है कि पहले एलेक्शन में शीवसिणा का पत्याशिक्षी जो एक गवार्पा जिन जाता था कोई निरोरी दल खड़ाई नहीं उता था इस वक्त हमें पहल की कोशिश की अब मुझे ओमिड है कि असल में जो कमुझल बिजार के लोग है उनसे जादा थाकत इस देश की से कुलर लोगों की मुंबई के अंदर है लेकिन वो एक जूत महीं है उनके अदर विश्वास नहीं है और इस इलेक्शन के अंदर जिसकरी किसी एक रन्नेत्य बनानी पड़ती है राइट्स का रिजिस्ट्रेशन करने के बाद उनको ओर्ट में तबदिल करना पड़ता है को काम करने के लिए जो एक व्यवस्ता होंकी चाहिए व्यवस्ता मारे पास नहीं थी और सेकुलर लो सेकुलर पर्टी का सेकुलर अभिचार धारत पर डिवाल जो है अगले ग्राइट कॉंसिनेंस के लेशन में जरूता में अगले आने वाला आम चुनाओ है सब बड़ा चेहरे आप महाराश्य के राश्टी पें क्या हम निख सकते कि एलेवे राजीनों कोडे लोक्स अभेश सेटाओठे एलेगे सब्ड़ाजी सब्सक्राइब के सब्सक्राइब मेंocy कउरा सब्सक्राइब और संदेंग घरके सब्सक्राइब में ओंश्य कुलिया और असल्बर टव धिचलर स्रिकुलर पार्टी एक होकर उन्होंने भारतिय जन्ता पार्टी को हवाना चलिए यह दिर्मे के लिए हमने हमारे प्रभाव शेपर के अंदर नहीं लगने का दर्में लिया और जो स्रिकुलर पार्टी का जोगी विवाद एकमत से होगा हुँ करेंगे उसको जिताएंगे और पार्टी को पराजित करना भारतिय को ये इक हम चाहते हैं कि हम και हमारा खाशदार हो यह ल्यांजू जेकिंज चाहिए और किету इसी सब्सक्राइबैने वाले हैं रोकल भा करना हो मैं तो छोगी है आज हमारी पर्टी का एक भी नमाइदाने लाने वाला है हम रोटों के बड़वारा नहीं चाहते है इसलिए शिर्फ और सिर्फ फेकुलर पर्टी के एकता और भरती दंदा पर्टी का प्राज है यह एक हेमारी उन्दी है कि आखर मैंने हमारे जुनता है मार्ष के रिवास ही है तो तक क्या सुच्णा क्या पैगंब आप पोस्टने शोगें किस से इस बार वोटिंग को देखें और अपना वोट पर डाल करें कि मुर्ण के नाया है कि इस देश में बूदी से पेजिंद हुक्मरान थे उनका कारोबार जंग रोधी रहा उसलिए आपने भारती जंदा पार्टी और एंडिये की सरकार को महाराष्ट का इंदर देवेंद्र फ़र्मिस को सत्ता प्रवटाया है लेकिन पास साल थोड़े हो दे जा रहे हैं सारी चार साथ हो गए है आप देख रहे हैं देवी में और महाराष्ट के मुंबई में भी यह जो सरकार दोनों जगह पर है इन सरकारों में जो वादे कि कोई भी वादा इन्होंने पुरा नहीं किया इन्होंने सिर्फ और सिर्फ जुमले किये लोगों के शाथ विश्वास घात दिया और सिर्फ मजदूर किसामों की बात की नहीं सिर्फ धन्ना सिर्फों की बात की उनके हितों की बात की आज रानी और अभानी जो है उनके हितो जो है खाई में गिर्दा है और ऐसे भी एक ही हमारा मकसद है कि सबसे पहले यह कुँ जनता लोगोंगे सरकार है उस सरकार को फटाएंगे एक अता के साथ गएंगे और लगे जितेंगे इतना है अधिने वाद एड़के राजिन दो कोड़े कि आपके सब्सक्राइब कि अपक अधिने पाराय बत्विचार हमारे साहरे काम कपने देशन दुनिया की सब्सक्राइब बड़ी तबड़िया देक्करिएंगे इस पुरिया धन्यवाद